Gopal Negi blog में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो गाइस बज चुके हैं शाम के पाँच और आज पहाड़ों में मौसम की बात करें तो गाइस कल रात से कल रात ग्यारह बजे से बारिश शुरू हो रही है और अभी तक गाइस बारिश चली हुई है। तो अभी भी थोड़ा बहुत बारिश कम हो चुकी है तो सुबह से बाहर अभी आ रहे हैं हम गाइस। देख सकते हो अभी भी बारिश का मौसम इधर को साइड इधर के साइड पूरी तरह से बना हुआ है और पहाड़ों में सुबह मतलब आधी रात से गाइस बारिश हो रही है और अभी थोड़ा बहुत कम हो रही है, थोड़ा बहुत अभी भी बारिश के छींटे पड़ रहे हैं तो बिल्कुल रुकी नहीं है कल रात से बारिश और अभी थोड़ा बहुत कम हो चुकी है बारिश, जिसके बाद थोड़ा बहुत खूबसूरत व्यू आ रहा है गाइस। इधर को देख सकते हो पूरी हरियाली हो रही है और अभी भी थोड़ा बहुत गाइस बारिश के छींटे पड़ रहे हैं। तो अभी मैं जा रहा हूँ घूमने के लिए, पहले आपको यहाँ का मौसम दिखाता हूँ कि उस प्रकार से बहुत ही शानदार मौसम हो चुका बारिश के बाद। और पहाड़ों में गाइस बारिश के बाद तो फसल बहुत जो गोहद की दाल थी उसके मतलब आधे से ज़्यादा गोहद की दाल ख़राब हो चुकी है, जो पेड़ बाद में सड़ जाते हैं ज़्यादा पानी की वजह से, जो और मांस की दाल, राइस की दाल, जो और भी दालें होती हैं तो वो भी गाइस ज़्यादा बारिश से ख़राब हो जाती है। इसलिए आजकल पहाड़ों में बारिश नहीं चाहिए। और आजकल पहाड़ों में गाइस काई लग जाती है रास्तों में, जो जो सभी लोग घास काटने के लिए जाते हैं तो कोई फिसल जाता है तो कोई क्या, तो इसलिए आजकल पहाड़ों में भी बहुत ज़्यादा काई लग जाती है रास्तों में और कीचड़ हो जाता है गाइस बहुत ज़्यादा आजकल, मतलब बारिश से बहुत ज़्यादा आजकल नुकसान होता है। तो गर्मियों में ठीक होती है बारिश, थोड़ा गर्मी कम हो जाती है। तो आजकल तो गाइस मौसम वैसे भी ठंडा है और आजकल बहुत ज़्यादा बारिश हो जा रही है गाइस। तो गाइस देख सकते हो बारिश के बाद इधर को खूबसूरत व्यू आते हुए और इधर को पूरे तरह से कोहरा लग चुका है। तो इधर से कुछ नहीं दिख रहा है, तो थोड़ा बहुत नीचे पेड़ दिख रहे हैं और सामने को जो बड़े बड़े पहाड़ थे इधर को चार पांच पहाड़ दिखते थे, अभी बिल्कुल कुछ नहीं दिख रहा है। और इधर देख सकते हो गाइस घास लटक चुकी है बारिश के बाद इस प्रकार से। और ये जो पेड़ हो रहे हैं आजकल लौकी के, तो आजकल इन पे लौकी भी लग चुकी है। तो थोड़ा बहुत इधर को थोड़ा करके थोड़ा सा पहाड़ अब दिख रहा है, तो उधर को बिल्कुल कुछ नहीं दिख रहा है। इधर को हल्का हल्का करके गाइस जो कोहरा लगा हुआ है वो बहुत कम हो चुका है। तो गाइस ज़्यादा बारिश के कारण देख सकते हो इधर को रेस और जो यहाँ पे मांस के पेड़ थे वो पीले पड़ने चालू हो चुके हैं, जो इनके जड़ के वहाँ पे पत्ते होते हैं सारे गलने चालू हो चुके हैं। ये देख सकते हो गाइस बहुत ज़्यादा नुकसान होगा, तो बहुत ज़्यादा बारिश हो गई है जिसके कारण पेड़ इधर को पूरे ख़राब हो चुके हैं। इन पर अभी मांस भी नहीं लगे हैं, तो अभी फूल भी नहीं लगे हैं। पहले देख सकते हो पेड़ सारे पीले पड़ चुके हैं, तो इधर को थोड़ा बहुत कम है पीले, तो इधर के साइड तो गाइस बहुत ज़्यादा पीले हो चुके हैं, तो अभी पेड़ ख़राब हो जाएंगे। तो गाइस बारिश के कारण देख सकते हो इधर को पूरे रास्ते में काई लग चुकी है और जो इधर को जो घास हो रखी थी नीचे को लटक चुकी है, जो किनारे किनारे जो लोगों ने वो काटी थी घास, क्योंकि इसमें सुबह के टाइम बच्चे स्कूल जाते हैं तो उन, उनके कपड़े पे गीला नहीं हो करके इसलिए वो काटा जाता है घास, तो इसलिए और भी इधर को देख सकते हो ये नीचे को लटक चुका है इस प्रकार से।
तो अभी पूरे जो रास्ते में वहाँ पे घास और किसी सभी जगह नीचे को लटक चुके हैं, अब कोई फ़ायदा नहीं है। तो दोबारा से इसे जब एक दो दिन बाद और काटेंगे, जिसके इधर को पेड़ हैं और पूरे घास देख सकते हो, इधर को पूरी घास लटकी हुई है अभी इस वक्त पूरी तरह से। तो गाइस बारिश में भीग के आ चुके हैं संगनेटी से। तो मैं बॉबी भासू गए थे और बॉबी और भासू ने कुछ सामान लाना था। भासू गया था गाइस आटा लेने के लिए, क्योंकि वहाँ चक्की में रखा था इसने पहले कल स्कूल के लिए, और आज लेके आ रहा है और शाम के टाइम। और अभी भी बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, इधर को देख सकते हो कोहरा किस प्रकार से लगा है, पूरे पहाड़ों में खूबसूरत व्यू आ रहा है। तो हम भीग चुके हैं गाइस आधा से ज़्यादा, तो भीगने का अलग ही मज़ा आता है और पहाड़ों में ज़्यादा बहुत ज़्यादा वॉश हो चुका है गाइस। तो हम हमें आधा घंटा भी नहीं लगा सनीर से आने में, तो हम सीधे गए और सीधे आ चुके हैं। तो आज बैठे भी नहीं संगनेटी में और घूमे भी नहीं ज़्यादा। तो अभी हम चले यहाँ से अब घर को। गाइस यहाँ से पीछे को व्यू देख सकते हो, इतना खूबसूरत व्यू आ रहा है बारिश के बाद, पूरे हरियाली हरियाली और मौसम भी साफ हो चुका है, क्योंकि जो धुंध टाइप की लग जाती है बारिश के बाद, बारिश से पहले तो बारिश के बाद थोड़ा मौसम सही हो जाता है। तो आजकल गाइस रास्तों में थोड़ा संभल के जाना पड़ रहा है, क्योंकि फिसलने वाला बहुत ज़्यादा फिसलने वाला हो चुका है। तो अभी मैं पहले थोड़ा देर वहाँ पैर मेरे फिसल गए थे और वो भी लोगों के भी वहाँ पे पैर फिसल गए थे, क्योंकि गाइस बहुत ज़्यादा काई लग चुकी है रास्तों में। इधर का खूबसूरत व्यू लग रहा है गाइस, इधर को सनिटी है। तो फिलहाल चलने अब यहाँ से गाँव में। तो गाइस अंधेरा हो चुका है और अभी तक गाइस बारिश बंद नहीं हो रही है कल रात से, तो थोड़ा बहुत कम हो रही है बारिश तो और शुरू हो जा रही है। तो अभी भी बारिश बाहर शुरू हो रही है। तो कल तो पता नहीं, आज तो दिन भर कहीं गए नहीं, मतलब ऐसे संगीटी गए थे थोड़ा सा सामान लेने के लिए, और अभी तक गाइस बारिश बाहर हो रही है, तो थोड़ा बहुत हम भीग भी चुके हैं। तो आज हम बना रहे हैं रात की सब्जी में कोफ्ता। तो लौकी हो रही है आजकल पहाड़ों में बहुत ज़्यादा मात्रा में, तो ज़्यादा लौकी खाने से गाइस मन नहीं करता उसके बाद लौकी खाने के लिए। तो लौकी की सब्जी बनाते हैं तो उसमें थोड़ा एक नया चेंज कर देते हैं। तो लौकी को हम पकौड़ी की टाइप के बनाते हैं। तो लौकी को कोरने के बाद उसको गाइस उबाला जाता है और उसके बाद पहाड़ों में कोफ्ता बनाया जाता है उससे। तो पहले लौकी को कोरने के बाद उसे उबाला जाएगा, उसके बाद उसके पानी को अलग किया जाएगा, उसके बाद गाइस उसकी पकौड़ी बनाई जाती है। तो पकौड़ी हम चाय के साथ या किसी के साथ वैसे भी खा सकते हैं। तो पकौड़ी बन जाती है। तो उसके बाद गाइस उसकी सब्जी भी बनाई जाती है, उसमें मतलब प्याज यहाँ डालने के बाद उसकी सब्जी भी बनाई जाती है। तो उसे पहाड़ों में लौकी की पकौड़ी को पहाड़ों में गाइस कोफ्ता कहते हैं। तो मैंने भी थोड़ा पहले कोर दिया उसको, तो अभी हम उसको अभी उबालने के लिए नहीं रखा है, तो उसको बाद उबालने के लिए रखेंगे। तो उसके बाद हम बनाएंगे गाइस कोफ्ता। तो आपको दिखाते हैं कोफ्ता किस प्रकार से बनाया जाता है। और आज ठंडा भी हो रहा है तो आज पकौड़ी भी बना रहे हैं। तो बनाते हैं, पहले उबालने के लिए रखते हैं लौकी को।
तो गाइस यह लौकी जो मैंने कोर दी है देख सकते हो, अभी थोड़ा देर पहले ही कोरी है, तो अब ये कच्ची हो रही है। तो अभी इसके उबालने के लिए रखते हैं। पहले इसको एक सीट थोड़ा सा उबाला जाता है, पंद्रह या बीस मिनट उबालने के बाद इसके पानी अलग करने के बाद इसकी पकौड़ी बनाई जाती है। तो आज दिखाते हैं आपको।
इसकी पकौड़ी किस प्रकार से बनाई जाती है। तो लौकी की पकौड़ी बनाने के लिए इसे पहले कोर दिया हमने आराम से और पतला कोरा है इसको, देख सकते हो। इसके बाद आप इसका कोफ्ता बनाते पहले उबालने के लिए रखते हैं, उसके बाद दिखाते हैं आप बनाते समय आपको।
तो गाइस फाइनली बन चुके हैं लौकी की, देख सकते हो यहाँ पे पकौड़ी इस प्रकार से। तो अभी अंधेरा हो रहा है, थोड़ा अच्छे से देख नहीं पा रहा है। तो इस प्रकार से होते हैं लौकी की कोफ्ता। तो ये पकौड़ी बन चुकी है। तो इसके बाद आप बनाते हैं सब्जी और इस प्रकार से देख सकते हो बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। तो इनको थोड़ा बहुत हम खा लेंगे दही के साथ और उसके बाद गाइस थोड़ा बहुत कि हम यहाँ पे सब्जी बनाएंगे। तो गाइस ये पकौड़ियाँ बन चुकी हैं अब कोफ्ता। तो इनको अब सब्जी वहाँ पे हमारी सब्जी बन चुकी है। तो जिस प्रकार से झोली पकौड़ी बनाई जाती है तो उसी प्रकार से इसकी सब्जी बनाई जाती है। तो हम पहले उसको भुना जाता है बेसन को, तो दोबारा से इसको उसमें जिस प्रकार से झोली में बाद में पकौड़ी डाली जाती है तो उसी प्रकार से यहाँ पे कोफ्ता को बनाया दिया जाता है। तो इस प्रकार से बन चुकी हैं पकौड़ियाँ। तो आप सब्जी बनाते हैं तो उसके ऊपर इसको डालेंगे आप।
तो गाइस फाइनली इसी ब्लॉग को करते हैं यहीं पर एंड। फिर मिलेंगे अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।